विस्तरेण आत्मनो योगिम विभूतिम च जनार्दन भूयः कथय तृप्तिर्हि शृण्वतो नास्ति मे अमृतम। नमस्कार मित्रों। मित्रों, ये जो श्लोक है भगवद गीता के दसवें अध्याय का अठारहवां श्लोक है, जिसे हम आज गहराई से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो श्लोक है वो कहता है, विस्तरेण आत्मनो योगिम, अर्थात विस्तार द्वारा अपने योग को, विभूतिम च जनार्दन, अर्थात और ऐश्वर्य को हे जनार्दन, भूयः कथय तृप्तिर्हि, अर्थात होकर कथन तृप्ति ही शृण्वतो नास्ति मे अमृतम, अर्थात सुनकर के नहीं होती मुझे इस अमृत को। तो यहाँ पर अर्जुन अपने प्रश्न को अब समाप्त करेंगे और वो यहाँ पे श्री कृष्ण से कहते हैं कि आप अपनी विभूतियों को, अपनी महानता को आप विस्तार से मुझे बताएं, आपके योग के विषय में आप मुझे विस्तार से बताएं, क्योंकि आपके ये जो कथन है इनको सुनकर के मुझे तृप्ति होती ही नहीं। तो वो यहाँ पर कहते हैं कि आपका ये जो कथन है ये अमृत है और इस अमृत को सुन करके मुझे तृप्ति होती ही नहीं है। विस्तार से बताएं आप, तो बहुत सारा बताएं। तो यहाँ पर वास्तव में अर्जुन जो है वह श्री कृष्ण की शिक्षाओं की ओर अपनी रुचि को दर्शा रहे हैं और बोल रहे हैं कि किस प्रकार से अब उनके भीतर बहुत रुचि है श्री कृष्ण के कथनों को सुनने की। तो ऐसी जो स्थिति है ये हर भक्त के साथ में होती है जो कि सच्चा भक्त होता है। जो सच्चा भक्त होता है वह ईश्वर के ऐश्वर्य के विषय में बार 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 सुनना चाहता है, क्योंकि उसको वह अमृत लगता है और उसको कभी तृप्ति होती ही नहीं है। तो आपके भी जीवन में यदि कोई भी ऐसा विषय है जिस विषय को लेकर के आपको कभी तृप्ति होती ही नहीं, आप उस विषय पर सोचते रहते हैं, कार्य करते रहते हैं, उस पर ही चर्चा करते रहते हैं या उस विषय पर ही आप दूसरों के उपदेश सुनते रहते हैं, तो वो जो विषय है वह आप वास्तव में आपके लिए आपका ईश्वर है। अब ये जो ईश्वर है ये कुछ भी हो सकता है व्यक्ति के लिए। जैसे कुछ ऐसे होते हैं लोग जो कि केवल क्रिकेट के बारे में चर्चा करेंगे, वो पूरे समय क्रिकेट के बारे में चर्चा करते हैं, तो उनके लिए क्रिकेट ही फिर जो है ईश्वर हो जाता है। या कुछ ऐसे लोग होंगे जो कि फिल्मों के बारे में चर्चा करते रहेंगे, तो उनके लिए फिर फिल्म ही ईश्वर हो जाती है।
या कुछ ऐसे होते हैं जो कि केवल वाणिज्य के बारे में या राजनीति के बारे में चर्चा करेंगे, तो उनके लिए वही ही फिर ईश्वर हो जाता है। किंतु जो भक्त है ईश्वर का, वह ऐसा होता है जो कि ईश्वर की महिमा को सुनने में ही रुचि लेता है, पूरे समय ईश्वर की महिमा में ही उसका मन लगा रहता है। तो यदि आपको एक सच्चा भक्त बनना है तो आपको अपना मनोभाव भी ऐसा ही करना होगा। और इसका अर्थ ये नहीं है कि आप दैनिक जीवन के जो विषय हैं उनमें रुचि लेना बंद कर दें, किंतु आपको करना यह है कि जो दैनिक जीवन के विषय हैं उनमें भी आपको दिव्यता को देखना है। अर्थात आप दैनिक जीवन के विषयों में लगेंगे, किंतु वहाँ पर भी आप उन विषयों के पीछे के सत्य को देखने का प्रयास करेंगे, उन विषयों में भी आप ईश्वर को ढूंढने का प्रयास करेंगे। तो ये जो क्रिया है जहाँ पर कि आप अपने जीवन में अपने कर्तव्यों को करते समय भी जो दैनिक हमारे जीवन के जो विषय होते हैं उनमें भी यदि आप ईश्वर को देखने लगें तो तब आपके लिए बहुत ही सरल हो जाएगा कि आप सारे समय पर ईश्वर के साथ में जुड़े रहें। तो मान लीजिए जैसे किसी व्यक्ति को यदि क्रिकेट अच्छा लगता है, किंतु यदि वो क्रिकेट में भी ईश्वर को देख पाए तो क्रिकेट में तो उसकी रुचि है ही है, पर साथ में वह ईश्वर के साथ भी जुड़ पाएगा। तो ऐसे जो पहलू होते हैं ईश्वर के, हमारे दैनिक जीवन में हो रही घटनाओं में ईश्वर के जो पहलू होते हैं वह ही उनकी विभूतियां हैं। और इन विभूतियों को यदि हम समझ लें तो हम फिर अपने जीवन में श्री कृष्ण को सभी समयों पर देख पाएंगे। तो ये जो अध्याय है दसवां, इसमें श्री कृष्ण अपनी विभूतियों के बारे में ही चर्चा करेंगे। इसको अध्याय को भी विभूति योगी कहा जाता है। तो आगे के जो जितने भी श्लोक हैं अभी इस अध्याय में, उसमें श्री कृष्ण अपने पहलुओं को ही दर्शाएंगे कि कैसे हम, मैं इसमें ये हूँ, उसमें वो हूँ, उसमें वो हूँ, इस प्रकार से बताएंगे। तो ये जो ज्ञान होगा श्री कृष्ण का, उसके द्वारा हम अपने जीवन में जो भी हमारे सांसारिक पहलू हैं उनके पीछे श्री कृष्ण की उपस्थिति को देखने में सक्षम हो सकेंगे और उस प्रकार से हम उनसे सदा जुड़े रहेंगे। तो यह ये जो यहाँ पर श्लोक था ये समाप्त करके अब श्री कृष्ण जो है वह अर्जुन के प्रश्न का उत्तर देना आरंभ करेंगे। तो आशा करता हूँ कि मैंने अर्जुन के जो प्रश्न है उनको आपको ठीक प्रकार से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। नमस्ते।